क्या हुआ जब जहरीले साफ से अपने भक्त को बचाने आये सोयम हनुमान जी फिर जो हुआ उसे देखकर दोस्तों आप लोगों के होश उड़ जाएंगे जैशीराम नमस्कार दोस्तों हमारी यूटूब चैनल में आप सभी का स्वागत है दोस्तों आज हम आपको हनुमान जी के चमतकार की एक ऐसी सची गटना सुनाने जा रही है जिसे सुनकर आपकी आँखे फटी रह जाएंगी दरसल दोस्तों हम बात कर रहे हैं बिहार के छोटे से गाउं के रहने वाले राहुल जी की जिनोंने हमारे साथ हनुमान जी के चमतकार की ये सची गटना शीर किये राहुल जी बताते हैं कि वह बिहार के एक छोटे सी गाउं के रहने वाले हैं और पेशे से किशान है हनुमान जी के प्रति उनकी काफी गहरी आस्ता है प्रति दिन सुभास नान आदी करकर हनुमान जी की पूजा और सूरदेव को जलर पृत करना उनका नियम था राहुल जी पताते हैं कि बात 4 मार्च 2000 की है जब शिवरात्री का दिन था मैं अपने परिवार के साथ भागवान शिव के मंदिर में पूजा करने गया था और फिर वहां कुछ ऐसा हुआ जिसने वहां खड़े सभी लोगों को पल के लिए सद्मे में डाल दिया दोस्तों गाओं के सभी लोग उस घटना को देखकर काफी डर गए थे सभी लोग चाहते हुए भी कुछ नहीं कर सकते थे तब भी हनवान जी की ऐसी कृपा हुई कि उनके चमतकार ने इस खतरनाक मुसीवत को पल भर में ही एकदम से ठीक कर दिया हुआ यूँकि उस दिन जब मैं अपने परिवार के साथ भगवान शिव के मंदिर गया हुआ था कि तब ही अचानक एक बहुत बड़ा साप वहां आ जाता है साप बहुत बड़ा खतरनाक दिख रहा था गाओं के सबी लोग काफी डर गए थे गाओं का कोई भी व्यक्ति इतनी हिम्मत नहीं कर पा रहा था कि उस साप को वहां से भगा पाए शाम के करीबन पांच बड़ चुके थे और शिवरात्री के इस पावन रात्री के लिए पूजा की तयारी करनी अभी बागी थी मगर उस साप के डर के कारण कोई भी व्यक्ति मंदिर के अंदर प्रवेश्च नहीं कर पा रहा था समय बीता जा रहा था मगर वह साप मंदिर से बाहर नहीं निकल रहा था समय हो गया था शाम के करीबन आठ और अभी तक पूजा की तयारी शुरू नहीं हुई ये पहली बार ही होगा जब हमने अभी तक पूजा की कोई तयारी नहीं कि थी दोस्तों मनी मन सभी ने हनुमान जी को और भुलेनाथ से प्राटना करना आरम बगर दिया कि प्रबू हमारी मनद करें क्योंकि आपके मंदिर के लावा हम इस त्योहार को कहीं और नहीं मना सकते तभी दोस्तों कुछ ऐसा चमतकार हुआ जिसे देखकर वहां खड़े सभी लोगों की आँखे फटी की फटी रहे गई दोस्तों तभी वहां पर वालरों को एक जुन्ट आया और वह वालर से न सीधी मंदिर के अंदर घुसके और उस साब को पकड़ कर मंदिर के बाहर फेक दिया ये सब देखकर सभी लोग हैरान हो गए कि ये कैसा चमतकार है तब ये मंदिर का पुजारी बताता है दोस्तों कि भक्तों से तो सोयम हनुमान जी कही चमतकार है क्योंकि भगवान शिव ने अपने ग्यारवे रूदरवतार हनुमान जी को आपकी मलत के लिए भीजा है दोस्तों अगर आपको एक खास जानकार ये वीडियो अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक करें हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर अवश्य करें मेलें एंगलिवार एक नई खास वीडियो के साथ अब तक के लिए बहुत बहुत ध जाने बातन